हेलो फ्रेंड्स आपका मेरे यूटूब चैनल में स्वागत है देखी फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और सुन्दर सा ये कार्डिगन का डिजाइन लेके आयो धेखे friends इस डेजाइन को आप ladies cardigan में, ladies half jacket में, baby frog में, baby top में, किसी में भी आप डालिए शोल में बहुती सुंदर डेजाइन बनके आता है और बनाना तो बहुती आसान है चलिए तो friends आब हम इस डेजाइन को बनाना शुरू करते हैं दिखने में जितना सुन्दर है बनाने में उतना ही आसान है फ्वर रोज का डिजाइन है और बहुत ही जल्दी-जल्दी बन के आता है चलिए तो फ्रेंट्स अब हम इस डिजाइन को बनाना शुरू करेंगे डिजाइन बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिए देखे friends मैंने इस design को बनाने के लिए 15 के multiple में फंदे लेके और 2 फंदे प्लस किये हैं जैसे पहले 15 फिर 15 फिर 2 फंदे ये मेरे यहां पे 15 के multiple 30 और 2 32 फंदे हैं अब हम इस design को डालना शुरू करेंगे पहले हम दो सलाईयां basic डालेंगे तो ध्यान दीजिए ये सलाई हमारी सिर्फ एक बार डिलेगे आगे हम फिर 4 फोर रोजगा repeat करते जाएंगे पहला फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिर 13 फंदे सीधे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नू, दस, जारे, बारे, और तेरे धागा अपनी तरफ करते वे दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक, दो, धागा पीछे करेंगे फिर से 13 फंदे सीधे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नू, दस, ग्यारे, बारे, और तेरे धागा अपनी तरफ करेंगे और लाश्ट के ये फंदे उल्टे बनादेंगे दो फंदे अब आएंगे हम सेगेंड रो पर बैक साइड तो देखें फ्रेंड्स दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे और ये तेरा फंदे अब यहाँ पर उल्टे बन जाएंगे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, और तेरा फिर धागा पिछे करेंगे और दो फंदे सीधे देखें फ्रेंड्स, बैक साइड में पूरे ही डिजाइन में हमारी ऐसे ही सलाई बनती जाएगी दो फंदे गैप के सीधे और तेरा फंदे उल्टे पंदरा फंदो का डिजाइन है, देखें फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है किसी भी प्रोजेक्ट में आप डाली बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनके आता है यह हमारे तेरा फंदे उल्टे बन जाएंगे यहाँ पे धागा पिछे करेंगे और दो फंदे लास्ट के सीधे होना देगे यह हमारी बेसिक रो बनके कम्प्लेट हुए देखें फ्रेंड्स, अब फिर हम डिजाइन बनाना शुरू करेंगे तो हमारा ऐसे ही डिजाइन बनके आएगा दो फंदे उल्टे, यह स्टार्टिंग के दोनों फंदे उल्टे ही बना लेंगे धागा पीछे करेंगे अब हम यहां पर डिजाइन डालेंगे अपने फंदों को यह दो सलाई जो हमने बोर्डर बनाने के बाद डाली यह सिरफ एक बार डलेगी आगे फिर चार-चार सलाईयों को रिपीट करते जाएंगे यह हमारे डिजाइन की फर्स्ट रो है तेरा फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे जैसे हमने पहले दो बेसिक रो बनाई थी ऐसे ही एक बार और डालेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे यह दो फंदे उल्टे देखे फ्रेंड्स अब हमारा यह रिपीट यहां से यहां तक एक रिपीट कमपलेट हुआ ऐसे ही हम अपने पंदों को अर्जेस्ट करते जाएंगे दो फंदे उल्टे और तेरा फंदे सीधे ऐसे ही हम इस रोकों पूरा करेंगे तेरा फंदे सीधे दो फंदे उल्टे यह अब लाश्ट के दो फंदे धागा अपनी तरफ करेंगे उल्टे देखे फ्रेंड्स बैक साइड से फिर से वैसे ही बनाएंगे दो फंदे सीधे और तेरा फंदे उल्टे ऐसे ही बनाते हुए इस रोकों अब हम कम्पलेट कर लेंगे दागा पिछे लाश्ट के दो फंदे सीधे देखे फ्रेंस ये हमारी second row बनके complete हुई अब आ गई हम third row पर third row पर हम अपना design डालेंगे तो दो फंदे, खुल्टे, धागा पिछे अब जो हमारी ये first, second, third, four ये चार फंदे हैं जो इन चार फंदों को पहले ऐसे थोड़ा सा लूज कर लेंगे चार फंदों को लूज करके अग्गे सलाई डालते हुए, ऐसे चारो फंदों को सीधा बना देंगे ऐसे सीधा फंदा बुन देंगे, चार का एक तो हमारे यहां पर तीन फंदे कम हो गई चार से एक फंदा बना मत तो तीन फंदे घट गई अब दागा ऐसे आगए करेंगे और जाली डालते हुए यहाँ पर बनाएंगे एक फंदा सीधा फिर दागा आगए फिर दूसरा फंदा फिर दागा आगए फिर तीसरा फंदा फिर दागा आगए जाली डालते हुए फंदा सीधा फिर दागा आगए जाली डालते हुए फिर पंदा सीधा तब तक बनाएंगे जब हमारी ये लाश्ट में चार फंदे सीधे रह जाएंगे यहां तक हम जाली डालते हुए सीधे फंदे बना देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से इनका तीन का एक कट देंगे चार फंदों का एक सोरी ऐसे इनको लूज एक प्रका सी किरा दरश ओड़ ऊसे किफलेगी और यह कि भूखे तिसलिटों को यह स्न जोने हिए फिर इनको आगे की तरब से ऐसे चार फंदों का एक फंदा बना देंगे ऐसे चार का एक तो तीन फंदे हमारे फिर यहां पर कम हो गई धागा आगे करेंगे जाली डालेंगे अब ये लाश्ट के चार फंदे हैं जो सीधे यहां तक जाली डालते हुए लास्ट में हुमारे 4 फंद ब्च गई इन चार फंदों से पहले ऐसे जाले डालेंगे और इन फंदों को लूज करेंगे ऐसे लूज करके उनको बैक साइड से चार का एक सीधा फंदा बना देंगे चार का एक बना देगे देखे ब्राइंट चार का एक यहां पर बिना चार का एक यहां पर बना तीन फंदे यहां कम हुए तो तीन यहां के हमारी फिर 6 जाले बीच बेडलके फंदे हमारे उतने ही हो गए जितने थे धागा अपनी तरफ करेंगे और लाश्ट के 2 फंदे उल्टे अब आएंगे हम 4th रो पर 4th रो को फिर से ऐसे ही बनाएगे 2 फंदे सीधे जो सीधी तरफ से उल्टे थे धागा अपनी तरफ, अब ये बीच के फंदे हैं, फिर से जाली वाला भी और सीधा भी इनको उल्टा बनाएगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दैस, ग्यारे, बारे, और तेरा, फिर से हमारे वही फंदे ही ये बन गई, जाली डली थी जो, धागा पीछे करेंगे, गैप के फंदे दो, सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, और फिर से ये जाली डाले हुए फंदे और सीधे, सभी फंदों को इनको उल्टा बनाएगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दास, ग्यारे, पारे, और तेरा, तेरा फंदे उल्टे, लाश्ट के दो फंदे, सीधे, अब आगए हम सीधे तरफ, देखे फ्रेंट्स, चार सलाईया बन चुके, इनहीं चार सलाईयों को जब हम बार-बार रिपीट करेंगे, तो हमारा ऐसे ये प्यारा सा डिजाइन बन के आ जाएगा, चार सलाईयों में हमना ये इतना डिजाइन बन के आगा, फिर से चार बनाएंगे, फिर से चार, एक, दो, तीन, चार, पांच, मैंने ये पांच बार रिपीट किया हुआ है, मेरी ये यहां पे 20 सलाई बन के, तब ये इतना डिजाइन बन के आया, तो देखे फ्रेंट्स, इनहीं चार-चार सलाईयों को आप रिपीट करते हुए जाएगा, और ये बहुत ही प्यारा सा और सुन्दर सा, इजी सा डिजा तेंक यू